दोस्तों आज की वीडियो होने वाली ये बैफिर से बहुत ज़्यदा शानदार इदम धमखिदार वीडियो हमेशे की तरह आज फिर से मैं आपको के लियाया हूँ सब्सक्राइब करते हैं मिलते हैं दिखते हैं कहां की लोकेशन है क्या प्राइजिंग है कैसे आप लोग लेंगे सारी डीटेस बताता हूं आप लोग को सब्सक्राइब करते हैं अच्छाली गर्जाण बाया का और अजिकते हैं और सबक्षता ह्त्तर डेश फीडव हैं में निपेंगार आप जितना एक सीट करना चाहिए एक करोड़ डेड़ करोड़ तब तक हमारे तक के हमारे बास फोर बीच के अविलेबल रहते हैं असा लोकेशन की बाद करनो तो अपनो वेस्टेली कहे रहे हैं का साथ है बिल्कुल सर उत्तमनगर ईस से लेके द्वारका मोड तक जितनी भी लोकेशन है और द्वारका मोड से आगे भी जैसे भरत वियार है हरी वियार है हरी वियार में हमारी 540 गज की एक साइड बन रही है जो कि बिल्कुल 13 सेक्टर पाक के बिल्कुल पास में है और मेट्रो से आपका वेकर स्मॉल के भी पास में आप देख सकते हैं यह उसका यह प्रोजेक्ट चल रहा है 55 फुटा रोड के उपर अच्छा यह हमारा प्रोजेक्ट है ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्स है तीन से चार प्रोजेक्स अभी हमारे ओंगोइंग पे है इसमें अगर आप रेडी तो मुविन भी मिलेगा और अगर अंडर कंसक्शन चारे तो अ प्रोजेक्स बता देता हूं विवर्स को बहुत प्रॉब्लम होती है तो आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी चीज आपको ऑन टेबल यही समझा देता हूं जितना आप मेट्रों के पास लेंगे उतना आपका फ्लाट कोस्ली आएगा क्योंकि वहां जो किलोमीटर के रेडियस पे चले जाते हो तो वह आपको 60-65 रुपे में 55 रुपे के करीब से स्टाट जाता है और 65 रुपे तक अविलेबल रहता है तो जैसे बहुत लोगों का सर कैश में सैल्ली आती तो लों का भी लोन हो जाता है कि बिल्कुल हो जाता है 82 90% लोन आपको उत्तमनगर में बिल्कुल दिया जाएगा 10% की आपकी डाउन पेमेंट रहती है तो अब जादा देर नहीं करते हैं आज आपको बता दूँ आपको जो वीडियो दिखाने वाला हूं एक कॉमन रूफ राइट और टेरेस गार्डन के साथ आपकी रहने वाली है क्या बात है में दूसरी बार आपको ऐसा जो प्रॉपर्टी है वो मिलने वाली है जिसमें रूफ राइट भी कॉमन है जाए आप अपर ग्राउंड फ्लोर पे हो जाए आप अपने घर का चोटा मोटा फंक्शन भी वहीं कर सकते हैं तो जादा देर नहीं करते हैं आईए डिरेक्ली चल लोगों को देखें यह पूरी रोड होने वाली है सर कहा की लोकेशन हो की बात करें तो यह मोहन गारन में सिच्वेटेड है यह से नवादा मेट्रो सेशन और दौर का मोड थोड़ा नेरिश पड़ेगा और मार्केट यहां से मात्र और मात्र एक से दो मिनिट की दूरी पर सारी मार्केट है में रोड सारा कुछ दे रखा है और देख सकते हैं यह रहे कि बिल्डिंग इलवेशन क्या बात है काफी बड़ी सी बिल्डिंग बना रखी है सारे बात करो इसके तो विल्डिंग है इसमें आपको 3BHK और 2BHK दोनों एविलेबल मिल जाएंगे एक साथ कॉमन रूफ राइट है टेरिस भी इसका कॉमन रहने वाला है तो आप सो सकते हैं पांसो गज में जब आपने घर का फंक्शन भी कर सकते हैं बिल्डिंग बिल्डिंग कितनी शांदा कितनी जवर्दस बना रखी बाहर से देखिए पुरा टैलिंग का वर्क आप लोग को द का यहां टाइल पूर यहां पूरा तरह जगा कर रहने वाला इंद पूरे में अप देखो यहां पर हर जगा प्रौफाइल लाइट मिल्ले वाली है तो आपका कोई बी चोटा मोटा फंक्शन है आप नीचे भी कर सकते और वाभी आपको तैरेस गाँगा अप पर दू फ्रंट साइड में रहने वाले हैं एक बार ना कैमरा गुमा दो सब को अपने आप दिख जाएगा आप कहां पर हो आप देख सकते हो कितना शांदार आपका ये टैरिस गार्डन रहने वाला है आप देखो कितना बड़ा और अलग से किट जोन भी समें बनाया हुआ है किट इ आपको अपना शाम को यहां पर इंजॉय भी कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ जबरदस दोस्तों में पूरा टैरेस गार्डन पर बना रहा है बहुत ही बहत्रीन पता नहीं सुरह दोस्तों आप लोगों को दिखे पूरा दिखी रहा होगा मतलब इतनी ची डेकोरेशन और आपको अभी रेट भी बता देता हूं 3BHK आपको अराउंड 52 लाक रुबेस के अराउंड मिल जाएगा और जो इसमें 2BHK वो आपको 31-32 लाक रुबेस के अराउंड मिल जाएगा इसके अंदर देखे शाम के टाइम पर यहां लाइट्स मतलब अलगी जैसे जैसे अं दोस्तों वो एक यहां पर डिफरेंट होने वाला देखे तने तरह का एक्सपरियंस आप अपर की तरफ देखे पूरा ग्रीन अरिया आपका रहने वाला है पूरा अर्टिशल ग्रास का यहां वर्क करके प्रॉपर एक चीज का ध्यान रखा हुए इस तरह आएंगे तो चोटे बच्चे अपना आराम से इजली जम वगएरा गर सकते हैं और अब आपको लेके चलता हूं अंदर की तरफ आप यहां देखेंगे यह टेबल टैनिस पड़ा हुआ और इसके नीचे पूल का टेबल वी है अच्छा जी आप देखेंगे फैंस वगएरा सब कुछ यह यहां पर लगाया हुआ है यहां आपकी प्रॉपर सिटिंग अरेंजमेंट रहने वाली है आप शाम को यहां पर अराम से बैट के गेम्स वगएरा खेल सकते हैं एसी हमने यहां पर आपको लगा के दिया हुए अरे वहां पर देखिए एक जिम भी बना रखा है बिल्कुल यहां पर आपको डिस्क्लोज कर दी हैं और तू बीच के साथ गज में आपका मातरी कती से बत्तिसलाग रुपे के बीच में आपको तू बीच के मिलने वाला है यह रहे है कि स्टेर्स नीचे आप पूरा ग्रेंग कर रखा है और यहां सबात प्र लाइटिंग काम कर रहें यहां प्रॉपर लाइटिंग काम है यहां तूक पूरा प्रॉपर टाइल वर की आपको तॉप 4-5 फिट थक की आप की हाइट काम यहां ने यह आपको डिया जोंड रहें हैंट क्या वात तूरफ क्या वात इसल ग्रास क करके आप कर के छी सकता है माषालो वाले यहां पर हम आप देख सकते हैं यहां पर भी हमने पीवीजी शीट का यूज करके और प्रॉपर आपको फॉल सीलिंग की तरह एक डिजाइन बना रहा है विद अटाच लेडी लाइट लाइट के साथ वर्क करा हुआ है और नीचे फ्लोरिंग पर भी आप देख सकते हो हमने यहां पर भी आपको विट्रिफाइट टाइल्स का प्रॉपर वर्क करके दिया हुआ है बहुत ही शांदा देखिए पूरा वर्क कर रहा है मतलब एक लगजरी फिलिंग आप लोगों देखिए इस बिल्डिंग में रहकर के होने वाली है और इंटरेंस फ्लैट का बिल्कुल विया इदर रहकी हो है वाल इल्ड़ कर लगा कि दिया रहा यह तरह तरह झिल पर आट फीट साड़े लगा हम ने वाला है यह जैसे आप अंदर उन्टर कर एंगे तो यहां आपका शूरा करे caterpillar इस तरह आप देखेंगे तो audio video visual intercom facility आपको यहां पर लगके मिलेगी निचे पूरे camera लग जाएंगे फ्लोरिंग की बात करूं तो पूरे flat में हमने white color की vitrified tiles का white and brown color की vitrified tiles का work कर रहा हुआ है सेम आपकी सारे flat के अंदर ये टाइल रहने वाली है क्या बात काफी देखें आप लोगो देखें यहीं से पुरा हॉल मिल रहा है काफी बड़ा सा फ्लैट कितने अरिया में दोना रखा सर इसको यह सोगज प्लस में है और यह सोगज रहेगा वैसे लग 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 एक सो तीन से एक सो पांच गज के अरांड इसका एरिया रहने वाला है कितनी स्पेस आप लोगो देखिए पूरा कुरा बिल्कुल सेपरेट कर दिया है पार्टिशन बुडन पानलिंग से यहां पर पार्टिशन कर रखा है तरह आप आएंगे तो आपकी देखेंगे किंग साइस की आपकी LCD पैनल रहेगी प्रॉपर आर्टिफिशल ग्रास का वर्क करके दिया हुआ है इस तरह आप देखेंगे तो स्लिट एसी की हमने प्रॉपर लगा के दिया हुआ है और फॉल सीलिंग में भी आप देख सकते हो कॉब लाइट और LED लाइट का प्रॉपर रहने वाला है तो बकाइदा एक एक चीज का ध्यान रखा हुआ है सैमी फर्निश लेना चाहो तो सैमी फर्निश भी मिल जाएगा फुली फर्निश ले काफी स्पेश पूरा मिल यहां पर यहां तरह देखेंगे आप देखोगे हमारी बहुत ही सुंदर सी इस तरफ किचन रहने वाली है किचन का जो वाशिंग एरिया है और प्लस आपका जो आरो का सेक्शन आप देख सकते हैं यहां पर आरो भी आपको लगा हुआ मिलेगा त इस तरह आप देखेंगे तो आपकी अलेक्ट्रोनिक चिमनी रहने वाली है अपको लगा हुआ मिला है जितनी भी फिटिंग्स है वो सारी की सारी ब्रेंड़ कंपनी की रहने वाली है आप देख सकते हो प्रोपर यहां पर हमने आपको क्याबिनेट्स बना के दिये हूँ है देख सकते हैं अंदर और बार की तरफ प्रोपर संमाई के काम रहने वाला है नीचे की तरफ भी आप देखेंगे तो प्रोपर आपके ड्रॉर्स रहने वाले और इस तरफ एक चीज आज तक आपको देखीं नी होगी इससे पहले भी थी पिछले वाले फ्लैट में और इसम और यहां पर काम कर रखा है है राप लगिशन काफी इस्टाइट पूरी हो जाएगागी इस तरह आफो प्रॉपर शाफ रहने वाली है फो रेटी इस तरह आप देखेंगे बहुती स्पेशियस जगा है आप आटा बास्केट वगएर अपना चाहें अपनी क्रोकरी वगएरा रखना चाहें तो आप इसली इसमें प्लेस कर सकते हैं और शेल्फ पे आप देखेंगे तो ग्रेनाइट मार्बल का उमने यूस कर रखा है और टा आप लोगों के लिए तो आपकी कुपरोड बना दिया है और यह देखें यह पर सब्सक्राइशन आइटम के लिए आप अप पर बना रख लोगों को बहुत ही जवर्दद विखें पूरा बना रख आपर अम चलते हैं तो अपने वाश्रूम के तरप सर्व आज एगे प्ल आपका सिंक रहने वाला है निचे पूरी प्रॉपर वैनेटी एंड आपका बाथिंग स्पेस भी हमने बिल्कुल अलग कर दिया है अच्छा आप देखें यहां मर आपकी सीट रहने वाली है आपको गीजर इसमें लगा हुआ मिलेगा अपकी शार रहने वाली है जितने भी फ पॉली इसलिंग आटाच LED lights and cop lights या अनलग द्यान रख के आपका यह वाष्रूम कॉमन वाश्रूम बनाआ हुआ है जिसको आप गेस्ट बेश्रूम ने वाला इसको देख लोग ऑनका दिल बाग बाग हुने वाला है में आप हम चलते हैं आपने फर्स बेड्रूम में यह आ आपको प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए बड़ा से ऐसी की डटिंगर के दी वी है तरह आएंगे तो आपको सेपरेट सा डे टेबल देडिया अपना लाप्तोप कंप्यूटर या और आफिस कोई भी वी करी कर सकते हैं रूफ पे भी आप देखिए बहुत अलग सी फॉल सीलिंग बुटन डिजाइंग में बनाके और आपको LED लाइट्स और कॉब लाइट्स का वोक करके दिया हुआ है बिल्कुल भी और फैन आपको लगा हुआ इसके अंदर मिलने वाला है और रूम की स्पेस की बात करो दोस्त तो काफी स्पेस्यास पूरा है होने वाला देख सते हैं बहुत ही धमाकेदार यह हमारा फ्लाइट हो जाएगा तो अम चलेंगे सर अपने सेकंड बेड्रूम के बिल्कुल यह सेकंड बेड्रूम आने है मारा आप देख सकते हैं यह बालकनी के साथ अटाच रहने वाला है अपने अपना विंडों एसिसेख अट आपको प्रहऋल टेञा थंट करके दीजा अपना विंडों ग मैचान के लिह सकते हैं आपको यह उतिलाइस कर सकते हैं यह एधर आपको च्छेभाइच से बैड लगा के लियी अग cream अपन छों सेट अब दिहां के लुंडर ओंस आप यहां पर अपना विंडो एसी प्लेस कर सकते हैं फोर दे वेंटिलेशन हमने आपको विंडो दी वही है एंद फोर दे सिक्योरिटी परपस यहां पर हमने आपको आइरन बार्स दिये हो है एंद अब हम चलते हैं पनी बालकनी की तरफ तो यहां पर भी आपको दिखा देता अगेन ACP sheet से आपको बार का design बना के दिया हूँ है, हैंग लाइट आपकी रहने वाली है दोस्तों दिखे हैं भुपसुरों से काम आप लोग को प्रोवाइट से ही प्रोवाइट से पूरा वर्क लोग का मिल जाएगा इस तरह आप देखेंगे 304K की रेलिंग बीच में टफन ग्लास का प्रोपर वर्क इसमें भी रहने वाला है आप देख सकते हैं बहुत ही स्पेशियस एंड सामने की तरह आप देखेंगे यहां पर तो यहां पर हमने आपको वाशिंग मशीन का स्पेस दिया हूँ आप यहां इस रूम की फॉल सेलिंग देखता है इस तरीके से डिफरेंट डिजाइन आप लोगो इस सेकेंड बेड्रूम में यहां पर पूरा मिलने वाला है तो हम लेचलेंगे अपने थर्ड बेड्रूम में जो की हमारा अटैच वाश्रूम के साथ रहेगा यह हमारा मास्टर बेड इस तरफ रहेगा अगें फैंस आपको यहां लगे वे मिलने वाले बिल्कुल बहतरी इन सा थिए फाइव स्टर तरीके से पूरा लग्जूरियस फ्लैट पूरा अम दिखा यहां यहां पर ऐसी प्रोपर्टी आप लोगों को रहर ही अवलेवल मिलेगी मतलब बार नहीं द जाने देंगे तो यहां लडाई का चकरी खतब हो यहां पर आप अपना विंडो एसी प्लेस कर सकते हैं वेंटिलेशन के लिए आपकी विंडो रहेगी और एक बार प्लीज बहिया यह वाश्रूम दिखा दीजेए प्रोपर वाल-to-वाल टाइल्स का वोग कर रखा है अच जोड़ो यह पूरा फ्लैट इसकी टेरेस एक चीज बकाइदा ध्यान रखके बनाई गई है बहुत ही बहतरी से पूरा थी भी एच का फ्लैट हम आप लोग को दिखा दे रहे हैं सौगज में देख सकते हैं पूरा लग्जूरियस पूरा हो जाएगा तो हम चलेंगे सार अ आपको साइस बता देता हूं अभी तुब यह चे के इसमें 60 स्केर याड का रहने वाला है दोस्तों यह रहे हैं तो पीच के इस तरीके से सेम आप लोगो आप लोगों को जाली यहां पर सारा कुछ मिलने वाला है और यह रहेगा इसका में लिविंग हॉल लिविंग अरिय पर वह आपको रेट कंफर्म कर दिया जाएगा जब आएंगे बुकिंग के लिए बिल्कुल बिल्कुल स्पेस देखिए और काम देखिए बैतरीन सा पूरा देखिए सेम आप लोगों को वर्क जैसे थी पीच के में इस फ्लैट में पूरा मिल ला है फॉल सेलिंग सेते हैं जबर्दस बैतरीन सा आप देखिए जूमर के साथ दो दो फैन का ओप्शन आप लोगों को यहां पर मिल ला है मिरर कावर के साइड वे कर रखा है वाल पेपर के पास यह देख सते हैं अभी यह रेडी नहीं है अमने फुली फरनिश नहीं गरा इसको इसको चोटी सी आपक मास्टर बेडरूम रहने वाल है यहां पर भी आपको ड्रेसिंग टेबल वगयरा अटाच वाश्रूम तो बकाइदा हर चीज का ध्यान रखके आपका इसका भी सांपल रेडी करा है वाल पेपर आपकी चॉइस है आप जब मर्जी अपनी मर्जी से इसके अंदर वाल पेप कर रखा है और यह रहेगा हमारा कॉमन वश्रूम तो देख से दे दोस्तों कितना जबरदस्त आप लोगो टूपी एच्छे का यह वी फ्लैट होने वाला है काम की बात करो क्वालिटी की बात करो सेम वर्ग आप लोगो जैसे थ्री पीच्छे का है सेम ऐसे इसके इंतर कर बहुत ही थमाकेदार दोस्तों किष्णा एसोसेट से आप लोगो सारी प्रॉपटी मिलने वाली है सर मालिज अगर को इंट्रेस्टेट होता है लेने के लिए तो क्या-क्या विल्विल्टी दे रखी है कैसे कोई कॉंटेट करें कैसे लिए आप से आप हमारे गिवन नंबर पर देखे पहले प्रॉपटी के पेपर चेक करेंगे आप सिर्फ मिटिंग करने आईए हम 11-21,000 पर बिना भी आपको प्रॉपटी के पेपर चेक करा देंगे आप जब मर्जी अपने दिस दिल की तसली करिए हमने इतनी बड़ी बिल्डिंग अगर ये बनाई है विदा हेल अभी के नाम पर इसके पेपर हैं तो आपको जब मर्जी आई है और पेपर चेक करके जाए है तो आपने को फुली फॉनिज लेना हो सेमी लेना हो थ्री पीज के टूबिश के इस तरीके देखिए फाइव स्टार प्रॉपर्टी आप लोगों को सर प्रॉइड करने वाले तो दिये नमबर पर कॉंटेट करिए सारी डीटेस सारी है तो आप लोगों को फिशन अलुसियेट से मिलने वाली है बिलकुल भी है